हाय एवरीवन, स्वागत है आप सबका मेरे channel Makeupchairbychandnisingh में। आज मैं आप सबके लिए sara ali khan से इंस्पायर्ड लुक लेकर आई हूँ, जो कि उन्होंने एक अपने अवार्ड में पहना है। अगर आपको मेरा ये लुक पसंद आता है तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा।
तो गाइस, हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी ब्राउ शेपिंग के साथ। पहले हम अपनी ब्राउ को बहुत क्लीन लुक देंगे और इसी कंसीलर से हम अपने पूरे आईलिड्स को कवर करेंगे, जिससे हमारे आई शेडो का कलर बहुत इवनली और पॉपअप होके दिखेगा। तो गाइज़, अब मैं अपनी ब्राउ को फिल कर रही हूँ अपने डिज़ायर्ड शेड के साथ। तो गाइज़, स्टार्ट करते हुए ट्रांजिशन शेड के साथ मैं अपने क्रीज लाइन पे सबसे लाइटेस्ट ब्राउन कलर लगा रही हूँ एज ए ट्रांजिशन शेड। इसको मैं आउटर टू इनर लेके जा रही हूँ स्मॉल स्ट्रोक्स में, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब गाइस, सेम कलर मैंने थोड़ा सा और लिया है और उसको मैं अगेन अपनी आईलिड्स पे सेटल कर रही हूँ इन अ स्मॉल स्ट्रोक्स। तो गाइस, आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं। तो गाइस, अब मैं उसको क्लीन ब्रश के साथ प्रॉपरली ब्लेंडेड लुक दे रही हूँ। गाइस, ज़रूरी नहीं है आपको कि ब्रांडेड Eye palette ही यूज़ करना है, आप किसी भी ब्रांड का Eye palette यूज़ कर सकते हो जिसमें ये शेड्स आपको एक जैसे दिखे। तो अब मैं एक कंसीलर ले रही हूँ, फ्लैट ब्रश की सहायता से मैं उसको अपने आईज़ पे सेटल कर रही हूँ because मुझे उस एरिया पे थोड़ा सा लाइट शेड देना है। तो कंसीलर के ऊपर अब हम शेड लगाएंगे तो वो अच्छे से पॉपअप होके दिखेगा। अब आप देख सकते हैं कि मैं अपने कॉर्नर्स को फिर से ब्लेंड आउट कर रही हूँ विथ द सेम शेड जो हमने फर्स्ट में यूज़ करा है। अब मैं एक थोड़ा सा डार्कर शेड ले रही हूँ और उसको अपने आउटर आईज़ पे सेटल कर रही हूँ। ये डार्क ब्राउन शेड है, ब्राउन का ही थोड़ा सा डार्कर वर्जन है। आप भी स्मॉल स्ट्रोक्स में ही करिएगा, तभी बहुत अच्छी ब्लेंडेड लुक आएगी। अब मैंने बिल्कुल कंसीलर से मैचिंग ही शेड लिया है जिससे मेरा कंसीलर सेट हो जाए। अब मैं एक ग्लिटरी हल्का सा शेड ले रही हूँ, आप देख सकते हो थोड़ा सा रोज़ गोल्ड शेड है ये। कैमरा जस्टिस नहीं कर रहा, अच्छे से पिक नहीं कर पा रहा शेड को, but the shade colour is a rose gold colour. अब मैं अच्छे से उसको ब्लेंड आउट कर रही हूँ ब्रश के साथ, जिससे सब कुछ हमारा बहुत अच्छे से ब्लेंडेड लगे। अब मैं अपना close to eye lashes brush से मैं एक लाइनर क्रिएट कर रही हूँ with the help of eye shadow only. आप भी किसी भी प्रकार का ब्लैक आई शेडो ले सकते हो, स्मॉल स्ट्रोक्स में उसको अप्लाई करो और एक विंग क्रिएट करिए। तो गाइज़, अब स्टार्ट करते हुए मॉइस्चराइज़र के साथ मैं अपने फेस को थोड़ा सा मॉइस्चराइज़ करूँगी।
आप अपने फेस के नीचे बेस पे कुछ भी अप्लाई कर सकते हैं। कुछ लोग इल्यूमिनेटर लगाते हैं, कुछ लोग प्राइमर लगाते हैं, बट मुझे आज मॉइस्चराइज़र की नीड लगी। अब मैं कलर करेक्टर यूज़ कर रही हूँ, orange colour corrector to cancel out any darkness. अपने फेस पे अगर आप चाहते हो कि Foundation अच्छे से ब्लेंड हो, अच्छे से इवनली दिखे, तो आपको कलर करेक्ट करना is very important. Colour corrector एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है Foundation अप्लाई करने से पहले, जिससे हमारा फेस एकदम इवन लगेगा। तो गाइस इसी तरीके से आप इसको ब्लेंड कीजिए। हमने कभी भी कलर करेक्टर को रब नहीं करना, टैप करना है। अब हम Foundation लगा रहे हैं। ये मेरी मोस्ट फेवरेट Foundation है। मैं इन सब प्रोडक्ट की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन करूँगी, आप मेरा शेड भी देख सकते हैं वहीं से। अच्छे से ब्लेंड हो जाती है, बहुत अच्छी कवरेज है इसकी। कई बारी तो मैं कंसीलर भी नहीं लगाती इसके साथ, because ये इतना अच्छा आईज़ के नीचे भी एक प्रॉपरली ब्लेंडेड लुक दे देती है कि कंसीलर की भी नीड नहीं रहती। तो गाइज़ अब मैं कंसीलर लगा रही हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं अपनी आईज़ के नीचे। थोड़ा सा ब्राइटन अप करने के लिए अच्छे से उसको ब्लेंड करेंगे, टैप करेंगे, रब नहीं करेंगे। अब मैं कंसीलर से अपने हाई पॉइंट्स को highlight करूँगी, जैसे कि आप देख सकते हो। मेरे फेस के अकॉर्डिंगली, मेरे फेस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंगली मैं इसी तरीके से अपने हाई पॉइंट्स highlight करती हूँ। मैं Contour कर रही हूँ, अपने फेस टाइप के अकॉर्डिंग कर रही हूँ। आप प्लीज़ अपने फेस टाइप के अकॉर्डिंग ही करिएगा। सबका फेस टाइप अपना होता है, मेरा ओवल शेप है, तो अगर कोई ओवल शेप वाला ये वीडियो देख रहा है तो आप मेरे को कॉपी श्योरली कर सकते हो। अच्छे से उसको ब्लेंड आउट करेंगे, रब नहीं करेंगे। हम चाहते हैं हमारी सारी चीज़ें सेम जगह पे रहे और अच्छे से ब्लेंडेड हो जाए। तो गाइज़ अब मैं एक हार्ट की शेप बनाते हुए Blusher लगा रही हूँ। आप कोई भी शेप बनाते हुए Blusher लगा सकते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है कि हार्ट की शेप बना के ही अच्छे से Blusher लगेगा। हाँ तो गाइज़ इसको हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे, जिससे ये बिल्कुल ऐसे लगे जैसे हमारे स्किन में से ही कलर अच्छे से नेचुरली ग्लो कर रहा है। अब हम एक ट्रांसलूसेंट पाउडर के साथ सारे अपने क्रीम प्रोडक्ट्स को सेट करेंगे, because हम चाहते हैं वो लंबा स्टे करें। अंडर आइज़ के नीचे हम जहाँ जहाँ पे हमने क्रीम प्रोडक्ट्स यूज़ करें, हम पूरे तरीके से अपने फेस को सेट करेंगे।
अब हम एक पाउडर Blusher यूज़ कर रहे हैं जिससे हमारे Blusher का स्टे बहुत अच्छा और लंबा हो जाता है। अच्छे से उसको हम ब्लेंड आउट करेंगे। गाइज़ अब मैं एक छोटा सा विंग क्रिएट कर रही हूँ। आप भी एंड में छोटी छोटी चीज़ें कर सकते हो। अब अपने लोअर रिम पे मैं सेम ऊपर वाले पार्ट को ज्वाइन करते हुए नीचे तक उसको एक स्मोकी इफ़ेक्ट दे रही हूँ एक लाइनर की फॉर्म में। तो गाइज़ अब मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ अपने टीयर डक्ट एरिया पे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं इसी तरीके से हाईलाइटिंग करती हूँ ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, अपने चीक्स के हाई पॉइंट पे। अच्छे से उसको ब्लेंड कीजिएगा। गाइज़ ऐसे ही मैं फेस के सेंटर पे, फोरहेड के सेंटर पे करती हूँ, चीक्स पे करती हूँ, चिन पे करती हूँ, क्यूपिड्स बो पे करती हूँ। तो आपको जहाँ जहाँ आपके फेस की रिक्वायरमेंट आप उसी तरीके से उसको highlight कीजिएगा। तो गाइस ये मैं बहुत सुंदर सा एक ब्यूटीफुल सा शेड लगा रही हूँ अपने लिप्स पे। हम बहुत क्लोज ऐसा मेकअप कर रहे हैं जिससे हमारा काफ़ी इंस्पायर्ड लुक सेम लगे। So guys this is the final look. I hope आपको मेरा ये लुक पसंद आया हो। आपके लिए और ऐसी न्यू वीडियोस लेकर आऊँगी। Till then stay tuned.